Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज हम लोग एक पोएम पढ़ने वाले हैं, To the Cuckoo by William Wordsworth. तो इस पोएम को हम लोग स्टार्ट करेंगे और ये पोएम नेचर से कनेक्टेड है, कुकू बर्ड को समर्पित है ये पोएम और हम लोग इस पोएम को स्टार्ट करने वाले हैं। O blithe newcomer I have heard, I hear thee and rejoice, O cuckoo shall I call thee bird or but a wandering voice. यहाँ पे फर्स्ट स्टैंजा में पोएट ने कहा है कि ओ ब्लिथ, ओ ब्लिथ का मतलब, ब्लिथ का मतलब होता है खुशनुमा, जो खुशमिजाज होता है। न्यू कमर, न्यू कमर का मतलब आप समझ सकते हैं जिस, जो अजनबी होता है, जो अनजान होता है, जो फर्स्ट टाइम मतलब जिसको हम लोग देखते हैं या सुनते हैं। I have heard, तो यहाँ पे कुकू बर्ड को ही उन्होंने, पोएट ने कहा है ओ ब्लिथ, ओ खुशनुमा, खुशनुमा, खुशमिजाज, अनजान अजनबी, मैंने तुम्हें सुना है। I hear thee and rejoice, मैंने तुम्हारे वॉइस को, मैंने तुम्हारे आवाज़ को सुना है और खुशी महसूस की है, रिजॉइस किया है, इंजॉय किया है तुम्हारे आवाज़ को सुन करके। O cuckoo shall I call thee bird or but a wandering voice. Hey cuckoo bird, मैं तुम्हें एक बर्ड बोलूं, एक चिड़िया बोलूं, एक पक्षी बोलूं या फिर एक भटकती हुई आवाज़ बोलूं, क्योंकि पोएट ने अभी तक कुकू बर्ड को देखा ही नहीं है, सिर्फ उसका आवाज़ सुना है। ठीक है, तो फर्स्ट स्टैंजा में ये हुआ। सेकंड स्टैंजा में क्या बोलते हैं वो, while I am lying on the grass thy two fold shout I hear, from hill to hill it seems to pass, at once far off and near. While I am lying on the grass, जब मैं ग्रास पे, जब मैं प्लेन पे, जब मैं ग्राउंड पे लेटता हूँ, है ना, plain, thy two fold shout I hear, तुम्हारे आवाज़ को मैं दोहरा सुनता हूँ। टू फोल्ड का मतलब दोहरे। From hill to hill it seems to pass, ऐसा लगता है कि तुम्हारा आवाज़ मेरे पास आ रहा है, वो कोई इस हिल से तो कोई उस हिल से टकराते हुए पास होते हुए आ रहा है, कभी इस पहाड़ से तो कभी उस पहाड़ से होते हुए मेरे पास दोहरे में आ रहा है, डबल साउंड आ रहा है तुम्हारा, जैसे कि इको होता है। At once far off and near, कभी लगता है कि तुम्हारा आवाज़ दूर से आ रहा है, कभी लगता है तुम्हारा आवाज़ नज़दीक से आ रहा है।
थर्ड में क्या है? Thou babbling, thou babbling only to the vale of sunshine and of flowers, thou bringest unto me a tale of visionary hours. मतलब तुम बैबलिंग करते हो, बैबलिंग करने का मतलब बातचीत करते हो, बड़बड़ाते हो वैलीज के साथ, है ना। और किसके बारे में बात करते हो? सनशाइन और फ्लावर्स के बा-, बारे में तुम बातें करते हो। सनशाइन और फ्लावर्स की सुंदरता के बारे में तुम वैलीज के साथ बातें करते हो। Thou bringest unto me a tale of visionary hours, और तुम मुझे एक विजनरी आवर्स, मतलब विजनरी आवर्स मतलब इमेजिनरी टाइम, फ्यूचर के टाइम, और तुम्हारे इस चीज़ को देख करके, इस बैबलिंग को देख करके मैं फ्यूचर में खो जाता हूँ, विजनरी आवर्स में खो जाता हूँ और कुछ कहानी सोचने लगता हूँ। A tale of visionary hours. Thrice welcome darling of the spring, even yet thou art to me no bird but an invisible thing, a voice, a mystery. तो पोएट ने यहाँ पे तीन बार वेलकम किया है बर्ड का, कुकू बर्ड का। थ्राइस वेलकम, थ्राइस का मतलब तीन बार वेलकम किया है और कुकू बर्ड को यहाँ पे संबोधित किया है, एड्रेस किया है डार्लिंग ऑफ द स्प्रिंग बोल करके। स्प्रिंग सीजन का तुम डार्लिंग हो, स्प्रिंग सीजन के तुम डार्लिंग हो, मतलब तुम स्प्रिंग सीजन के चहेते हो। Even yet thou art to me no bird, तुम मेरे लिए सिर्फ बर्ड ही नहीं हो लेकिन एक इनविजिबल थिंग हो, एक वॉइस हो, एक मिस्ट्री हो। मिस्ट्री का मतलब एक रहस्यमयी चीज़ हो, मतलब क्योंकि मैंने तुम्हें देखा ही नहीं है, पोएट ऐसा कह रहे हैं, क्योंकि मैंने तुम्हें देखा नहीं है, तुम मेरे लिए सिर्फ बर्ड ही नहीं हो, तुम एक इनविजिबल चीज़ हो, अदृश्य हो, एक आवाज़ हो जो कि रहस्यमयी है। तुम्हारे बारे में मुझे कुछ नहीं पता है, मैं तुम्हें देख ही नहीं पाया हूँ अभी तक। The same home in my school boy days I listen to that cry which made me look a thousand ways in bush and tree and sky. इसी आवाज़ को, द सेम, इसी आवाज़ को मैं अपने स्कूल डेज में भी सुना करता था। Which made me look a thousand ways, और उसको देखने के लिए और उसको ढूँढने के लिए, वो आवाज़ कहाँ से आ रही है, वो पक्षी कौन सा है, उसे ढूँढने के लिए मैं हज़ारों तरफ जाता था, हज़ारों तरफ देखता था, कभी झाड़ियों में, कभी पेड़ में, कभी स्काई में भी देखता था। मतलब कि पोएट जो है वो उस बर्ड को ढूंढते थे, कहाँ से वो आवाज़ आ रही है। और पोएट जो है ये कब से कर रहे हैं, बचपन के दिनों से, जब वो स्कूल टाइम में, स्कूल डेज में थे, तब से वो कुकू की आवाज़ को सुन रहे हैं और उसे ढूंढते भी रहे हैं, लेकिन मिले नहीं। To seek thee did I often rove through woods and on the green, and thou wert still a hope, a love still long for, never seen.
टू सीक दी मतलब तुम्हें ढूँढने के लिए, दी का मतलब तुम्हें, टी एच डबल ई, तुम्हें ढूँढने के लिए मैं भटकता रहता था। रॉव, रॉव का मतलब होता है बिना उद्देश्य के इधर उधर भटकना, बिना मतलब के, है ना। तुम्हें ढूँढने के लिए मैं इधर उधर भटकता था, घूमता था। Through woods and on the green, मैं जंगलों में घूमता था, मैं विलेजेस में, द ग्रीन का मतलब होता है विलेजेस, द प्लेन, ग्राउंड में, है ना, खुले मैदान में या फिर कोई विलेज में। मैं तुम्हें जंगलों में ढूंढता था, मैं तुम्हें मैदानों में ढूंढता था, मैं तुम्हें विलेजेस में ढूंढता था, है ना, भटकता था तुम्हें ढूँढने के लिए। And thou wert still a hope, तुम मेरे लिए एक उम्मीद थे, एक प्रेम थे, अ लव, अब एक प्रेम थे और एक इंतज़ार थे जिसे मैंने कभी देखा भी नहीं था। बिना देखे हुए मैं तुम्हारा उम्मीद करता था, तुम्हारा मतलब इंतज़ार करता था, तुमसे एक प्रेम था, तुम्हारे आवाज़ से प्रेम था और मैं तुम्हें जगह जगह ढूंढता था, मैं भटकता था, कभी जंगलों में तो कभी गाँवों में तो कभी खुले मैदानों में। And I can listen to thee yet, can lie upon the plain and listen till I do beget that golden time again. मैं तुम्हें अब भी सुन सकता हूँ, and I can listen to thee yet, अभी भी मैं तुम्हें सुन सकता हूँ जब मैं प्लेन पे लेटता हूँ, जब मैं मैदान पे लेटता हूँ, तब मैं तुम्हें सुन पाता हूँ और मैं अपने गोल्डन टाइम को फिर से वापस जीवित कर पाता हूँ, मैं अपने गोल्डन टाइम को फिर से रिक्रिएट कर पाता हूँ, फिर से उसको मैं जी पाता हूँ अपने बचपन के दिनों को। गोल्डन टाइम का मतलब वो अपने स्कूल डेज को याद कर रहे हैं जब वो कोयल को ढूंढते थे, जब वो कुकू बर्ड को ढूंढते थे उसकी आवाज़ को सुन करके। मतलब अभी जब वो सुनते हैं, जब कोई प्लेन पे लेट करके, जब कोई मैदान में लेट करके जब वो कुकू बर्ड को सुन रहे हैं, है ना, उसकी आवाज़ को सुन रहे हैं, तो उनको अपने गोल्डन टाइम का याद आ जाता है, पुराने दिन, बचपन के दिन याद आ जाते हैं, वो अपने बचपन के दिनों में खो जाते हैं। O blessed bird, the earth we pace again appears to be an unsubstantial fairy place that is fit home for thee. O blessed bird मतलब तुम ब्लेस्ड बर्ड हो, तुम्हें आशीर्वाद प्राप्त है। ब्लेस्ड हम कब किसको बोलते हैं? ब्लेस्ड हम तब बोलते हैं जब उसके पास, जब किसी के पास कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फीचर होता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटीज़ होते हैं, तब हम लोग उसको बोलते हैं you are blessed with something, you are blessed, blessed with so and so. तो ये जो बर्ड है, कुकू है, ये ब्लेस्ड है, भगवान से ब्लेस्ड है, इसे आशीर्वाद प्राप्त है कि इसके पास इतना सुंदर वॉइस है, इतना अच्छा वॉइस है, इतना अच्छा वो सिंगिंग करते करके सबको मंत्रमुग्ध करती है।
तो बोलती है, O blessed bird the earth we pace, जिस अर्थ में हम लोग घूमते हैं, जिस अर्थ में हम लोग रोमिंग करते हैं, पेस का मतलब घूमना, रोमिंग करना इधर उधर, जिस अर्थ में हम लोग घूमते हैं वो अर्थ अब अनसब्सटांशियल फेरी प्लेस के जैसा लगता है। अनसब्सटांशियल का मतलब अनरियल, अकल्पनीय, अनरियल, जो सपनों में होता है, जो रियल में होता ही नहीं। फेरी प्लेस एक मैजिकल प्लेस जहाँ पे परियां होती है। ये अर्थ जो है तुम्हारे आवाज़ के वजह से, तुम्हारे संगीत के वजह से ये अर्थ जो है जहाँ हम लोग घूमते हैं, ये एक परियों का जगह, परियों के जगह के जैसा लगता है, एक अनरियल सा जगह सा लगता है जो कल्पना में सिर्फ हो सकता है, इमेजिनेशन में हो सकता है। और that is fit home for thee, और ये तुम्हारे लिए एकदम सही घर है, यहाँ पे तुम्हें रहना चाहिए, यही तुम्हारा घर है। ये अर्थ जो है ये तुम्हारा घर है, यहाँ पे तुम्हें रहना चाहिए। और तुम्हारे रहने से क्या कैसा लगता है, ये अर्थ अनरियल सा लगता है, एक फेरी प्लेस, एक मैजिकल प्लेस सा लगता है। तो ये पोएम यहाँ पे ख़त्म होता है, William Wordsworth के द्वारा था। कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइए, फीडबैक ज़रूर दीजिए, आपके फीडबैक का मैं इंतज़ार करता हूँ। अच्छा लगता है आपके फीडबैक को देख करके, और मैं कोशिश करता हूँ कि आपके लिए और अच्छे वीडियो बना पाऊँ। तो चलिए, चैनल पे आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए सब्सक्राइब, और वीडियो को भी लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।